तो हे गाइस, कैसे हो आप सब। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले हैं BGMI प्लेऑफ्स के बारे में जो कि खत्म हो चुके हैं। चार टीम आज बाहर हो गए। तो ऑलरेडी गाइस मैंने आपको बताया था प्लेऑफ्स में हमको जितने भी 16 टीम देखने को मिल रही है उसमें से 12 टीम से Grand Finals में जाएंगे एंड चार टीम बाहर हो जाएंगे। तो उसके ओवरऑल स्टैंडिंग आप स्क्रीन पर देख सकते हो, जहां पर नंबर वन पर तो है W S B gaming and then team XSpark, Godlike देखने को मिली हैशटैग सेवन पर। अगर नेक्स्ट चार्ट की बात करें तो Team soul है गाइस हैशटैग टेन पर एंड लास्ट टीम जो यहाँ से क्वालिफाई हुई है वो है Carnival Gaming and team Entity. And guys यहाँ से जो चार टीम्स बाहर हो गई है वो है team Z, Vasista e sport, team forever and team Revenant. Literally guys जैसे ही हमको ओवरऑल स्टैंडिंग देखने को मिली, काफी प्लेयर्स हमको Live Stream पर सैड भी देखने को मिले। इवन टीम रेवेनेंट के प्लेयर तो इतने इमोशनल हो गए थे कि वो रोने भी लगे थे। एंड गाइस जो भी आज का लास्ट मैच हुआ था वो इतना इंटेंस हुआ था कि बॉटम की एट टीम्स उसमें बची हुई थी। Scout की टीम जेड भी गाइस लास्ट मैच में काफी ट्राई किए बट अनफॉर्चुनेटली वो क्वालिफाई नहीं कर पाए। एंड इसके बाद गाइस हमको Scout का एक Interview देखने को मिला था जहां पर उनसे ये पूछा गया था कि ऑलरेडी हमको आपकी टीम जेड के रिलेटेड ये सुनने को मिला था कि ये टूर्नामेंट के बाद प्लेयर्स चेंज हो सकते हैं, तो क्या ये आपका भी लास्ट टूर्नामेंट होने वाला है? ये चीज पर रिप्लाई करते हुए Scout ये कहे।
नहीं यार, I don't think so मेरा लास्ट टूर्नामेंट है, अभी तो बहुत टाइम बाकी है, अभी तो जवानी बाकी है। बट हाँ, टीम जी लाइक सब लोग ने इस टीम की जर्नी देखी है from BGIS to master series LAN. अब uh, अगला ऑफिशियल्स आ रहा है। सो टीम ने एक uh, साथ आके डिसीजन लिया कि यार हम लोग uh, कुछ तो मिस्टेक हो रही है। सो टीम जी का लास्ट टूर्नामेंट नहीं है, बट येस प्लेयर्स का लास्ट हो सकता है, क्योंकि there will be new additions, some faces you will see which were never seen around me. वो नए फेसेस आ सकते हैं, कुछ फेसेस जो मेरे साथ बहुत uh, महीनों से थे वो जा सकते हैं। तो yeah it's a part of the sport, some people come, some people leave, it's all about hustle.
And guys जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ से टीम एंटिटी बनी है लास्ट टीम जो कि क्वालिफाई कर गए हैं Grand Finals के लिए। तो उसके बाद हमको सोमराज की तरफ से रिप्लाई देखने को मिला, वो ये लिखे मस्ती हो गई। एंड फिर उनके इंस्टाग्राम मॉडरेटर ये लिखे परफॉर्मेंस दू डैश भर Godlike को टारगेट करूँ रात भर। एंड गाइस Godlike के बारे में बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं team Godlike versus team soul के बारे में। तो गाइस मैच नंबर वन में हमको team Godlike and soul की एक फाइट देखने को मिली थी जहां पर Godlike Team soul के दो प्लेयर्स को फिनिश कर दिए थे। बट वो फाइट में इनिशियली Team soul के प्लेयर जॉनथन के ऊपर फायर किए थे। तो वो फाइट के बाद गाइस हमको जॉनथन का एक Interview देखने को मिला था, वो फाइट के बारे में बात की है कि क्या वो सब टीम Godlike इंटेंशनली किए थे। आप देखिए।
जॉनी, आईकू सोल के साथ तुम्हारी जो राइवलरी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, इस मैच में जो वो उसकी बात कर रहा हूँ, वो जो क्लैश हुआ उसको कैसे आप लोगों ने डील किया? How did you take that fight on?
So actually like मैंने उनको बेट कर दिया पूरा। लाइक मेरे पे वो लोग सोचे कि लाइक ये अकेले को मारने जाऊंगा एंड फ्री किल ले लूंगा, बट मैंने बेट करके उनको खुद को बेट करवा के फ्री किल ले लिया और कुछ नहीं।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं team Carnival Gaming Hector and Omega के बारे में। अब already guys team Carnival Gaming के रिलेटेड मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। फर्स्ट ऑफ ऑल BGMI से पहले हमको अचानक से ये न्यूज सुनने को मिली थी कि कार्निवल गेमिंग के आईजीएल होने वाले हैं hector ना कि Omega. एंड इसके बाद कुछ दिन पहले हमको Omega की तरफ से स्टोरीज भी देखने को मिली थी कि वो कार्निवल गेमिंग को लीव कर रहे हैं। तो आज ओशन शर्मा के व्लॉग से हमको एक पार्ट देखने को मिला जहां पर hector बात की Omega के बारे में। आप देखिए।
इस बार आईजीएल चेंज है। एक एक very honest question, very honest, might be a bit controversial, I don't know. You miss Omega?
हाँ मतलब ऐसी एंडिंग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। Might could have done better जैसे
मैंने एक पोस्ट करा था कि Omega निकला है, it's kind of a big thing. नीचे लोगों ने एक चीज लिखी हुई थी कि सोल से निकले थे एक साथ रहने के लिए, वो नहीं हो पाया।
हाँ।
एंड ये मल्टीपल लोगों ने लिख रखा था, सो I am pretty sure ये तुम लोगों को भी पता ही होगा जब निकले थे एंड सब चीज।
हाँ।
सो ऐसी एंडिंग एक्सपेक्ट नहीं करी थी।
ऐसी एंडिंग पता नहीं, बट जो हुआ वो अच्छे के लिए ही होता है। अब मे बी वो अपनी जगह सही है, हम अपनी जगह सही है।
Change is the only constant.
क्या?
Change is the only constant.
Guys next हम लोग बात करने वाले हैं मोको ई स्पोर्ट्स के बारे में। तो कल की वीडियो में गाइस मैंने आपको बताया था जहां पर डेस्ट्रो की तरफ से हमको एक स्टोरी देखने को मिली थी, वो ये लिखे थे the last dance. And साथ में गाइस हमको टीम में उनके एक प्लेयर शोगन खेलते हुए नहीं दिखे थे, तो उसके बारे में कुछ लोग बात कर रहे थे क्या ये टूर्नामेंट के बाद वो हमको टीम का पार्ट देखने को नहीं मिलेंगे। तो यही चीज पर गाइस Players Reply किए, आप देखिए।
शोगन कितने टाइम के लिए बैक है मेरे को ये बताओ, शोगन कितने टाइम के लिए बैक है?
हमेशा के लिए बैक है।
हमेशा के लिए?
हाँ।
र्यूमर्स है, टीम नहीं बदलेगा?
नहीं।
पक्का?
रूमर्स
है। So I got to know that Shogun is back with the team right now. तो तुम लोग कूटने वाले हो आज, ये सुना है मैंने।
Yes.
But Shogun is Shogun is back for how long?
The last dance.
The last dance, the last dance trophy वाला डांस होगा। <laughs>
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है Godlike एंकी की तरफ से, वो बात की जी गॉड के बारे में। तो कुछ दिन पहले गाइस हमने देखा था जहां पर जी गॉड एक मैच में वन we three किए थे, जिसके बाद काफी लोग उनकी तारीफ कर रहे थे। बट पिछले कुछ दिन में गाइस हमको जी गॉड की तरफ से इतने ज्यादा फिनिशेस देखने को नहीं मिले हैं, तो कुछ लोग इसके बारे में हेट भी स्प्रेड कर रहे थे। तो वो चीज के बारे में गाइस एंकी बात किए, आप देखिए।
भाई ये तो ना मतलब ये एक चीज़ है जो मैंने भी नोटिस करी है। जी गॉड वन we three करता है भाई, पूरे जगह हल्ला, जी गॉड नहीं जी गोट है, ये है वो है। भाई there are good days, there are bad days, ठीक है। तो तुम ऐसा मतलब तुम सोचो भाई एक टूर्नामेंट चल रहा है ऑलरेडी, अब तुम अगर किसी एक दिन के परफॉर्मेंस के बेसिस पे जो कि तुम देख भी नहीं रहो वहां पे, उसके बेसिस पे अगर तुम हेट ही देने लग जाओगे कि नहीं भाई इसको निकालो उसको लाओ ये करो वो करो, it's not, it doesn't make sense right. तुमको क्या लगता है ऐसा कुछ होने वाला है? कुछ नहीं होने वाला भाई। और भाई धीरे धीरे Z God has shown the brilliance, I support him for sure. I don't know कि, uh, तुम लोग का क्या पर्सपेक्टिव है इस पे, but then I am like totally there भाई। Z God is Z God and we all know कि उसका पोटेंशियल क्या है।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है S A T L Sid की तरफ से, वो बात की global e sport versus team Godlike के कंट्रोवर्सी में जो हमको ग्लोबल ई स्पोर्ट की तरफ से स्टोरी देखने को मिली थी। बेसिकली गाइस जहां पर वो कुछ ये लिखे थे कि आप ये कंट्रोवर्सी कर रहे हो, इसके बाद हम आपके प्लेयर्स को गेम के अंदर जाके डिस्ट्रॉय कर देंगे। एंड साथ में गाइस अपने प्लेयर्स को टैग करके ये लिखे थे बॉयज अभी तो इन गेम और पकड़ पकड़ के मारना। तो वो चीज के बारे में गाइस आज सिड बात की है, आप देखिए।
स्ट्रेंजर टू गेटिंग हेट, वो ठीक है, कोई टेंशन नहीं है। बाकी मैंने जी का पोस्ट देखा कि हम लोग गेम में आके मारेंगे करके, मस्त लगा मतलब मेरे को, एटलीस्ट कुछ राइवलरी कुछ मसाला उसके वजह से हुआ। एंड uh, ऐसा खुले में वार्निंग देना ये भी कोई उसमें कुछ गलत नहीं है, या उसमें कुछ it's not nothing against the game खुले में बोलना कि हम हर गेम में तुमको मारेंगे, ये तो गेम ही वैसा बना है यार। I hope ऐसे वैलो में भी कोई ऐसा कुछ करे ग्लोबल स्पोर्ट्स वाले के साथ, ताकि उनके वैलो की स्क्वाड भी कोई एक आध मैच में किसी को हरा दे। बट एनीवे
गाइस ग्लोबल ई स्पोर्ट के रिलेटेड बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है ग्लोबल ई स्पोर्ट के ओनर रुचिंद्रा सिन्हा की तरफ से। तो Godlike की गाइस जो हमको बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिले, इसके बाद रुचिंद्रा सिन्हा Godlike के रिलेटेड ये लिखे, Godlike rotations and calling by Punk, salute दिल से Godlike. एंड इसके बाद गाइस Godlike के रिलेटेड मेजी भी ये लिखे, that was admin show, yes he is ready for BMPS। और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है टीम एक्सपार्क के आईजीएल शैडो की तरफ से। वो बात की उनकी टीम की परफॉर्मेंस के बारे में, क्या टीम एक्सपार्क Grand Finals में अग्रेसिव खेलने वाली है, अब देखिए।
बाकी मोस्टली तो वही फाइट लेने का ही सोचेंगे हम, क्योंकि ड्रॉप फाइट में ड्रॉप फाइट अच्छा ही है, तो पावर प्ले भी है, बेटर है।
हम्म पावर प्ले भी है, अगर ड्रॉ फाइट अच्छी निकलती है तो
पावर प्ले नहीं था तब भी हम फाइट लेते थे, पावर प्ले तो और एडवांटेज है।
I I like this approach. मतलब मैंने मना तो करा लेने के लिए, बट अप्रोच अच्छी है।
आपसे सीखा है, खेलेंगे तो एग्रेसिव
हाँ खेलेंगे तो अग्रेसिव, वरना नहीं खेलेंगे।
नहीं खेलेंगे।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है Team Soul फैंस के रिलेटेड, जिस पर S8ul sid बात की है कि पास में Team Soul के फैंस की तरफ से हमको क्या देखने को मिला था एंड अभी वो क्या करते हैं, आप देखिए।
मैंने एक चीज नोटिस किया देखो, और इसके बाद कोई मेरे को क्या बोलता है मेरे को फर्क नहीं पड़ता। एक चीज आप लोग नोटिस करना, ठीक है, there is a big difference in the way the audiences react to a lot of thing. जब मैं दो तीन साल पहले यहाँ पे आया था, जब मैं सोल में बहुत नया नया आया था, तो no doubt about it soul की ऑडियंस भी थोड़ा सा लोगों के पीछे भागती थी। जब किसी को कोई पैन कर देता था या फिश कर देता था, सोल की ऑडियंस भी भागती थी, कमेंट्स वमेंट्स में गालियां देती थी। थ्री इयर्स अगो जितना मेरे को याद है, कॉन्स्टेंटली you know लोग आके बोलते थे कि ये सब मत करो, मॉर्टल भी अपने स्ट्रीम पे बोलता था कि ये सब मत करो। अब अगर आप लोग एक चीज नोटिस करोगे, आप लोग जब इवेंट चलता है ना, आप चैट देखना इवेंट का, जब सोल किसी को मारती है ना तो पब्लिक सोल को सेलिब्रेट करते हैं, वाव नकुल, वाव रोनी। जब कोई और टीम किसी को मारती है ना तो चैट वो जो टीम मरती है ना उसके ऊपर हंसती है, समझ रहे हो मेरे को, मतलब नाम वाम मैं नहीं लूंगा।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है ग्लोबल ई स्पोर्ट प्लेयर्स की तरफ से। बेसिकली उनसे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि आप लोग का e sport favourite player of all time कौन है, जिस पर वो ये कहे।
Scout भाई। मेरे को लगता है शुरुआत से कि अगर मैं कॉम्पी में जा रहा हूँ तो मेरे को बेस्ट प्लेयर के साथ नहीं खेलना, मेरे को खेलना है एक जेन्युइन इंसान के साथ। तो मेरे हिसाब से मैं Scout भाई के साथ खेलना चाहूँगा।
भाई भाई ने तीन जानवरों के साथ संभाल के पिलाई करी पूरी लॉबी की।
गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं टीम Godlike के कोच के बारे में, जिस पर Godlike एंग की बात की है। तो प्रीवियस वीडियो में गाइस मैंने आपको ऑलरेडी पूरी चीज एक्सप्लेन करी थी, जहां पर Godlike के कॉर्नर अमर की तरफ से हमको कुछ मैसेज देखने को मिले थे कि टीम Godlike के एनालिस्ट एंड कोच अब टीम का पार्ट नहीं रहे हैं। तो उसके बाद क्या हुआ था गाइस, कुछ लोग इसके बारे में कुछ अजम्पशन बना रहे थे कि ऐसा क्यों हुआ होगा। तो ये चीज के बारे में गाइस आज एंग की बात की है, अब देखिए।
कोच का क्या सीन है यार, आ, मतलब मेरे को बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पता इस बारे में, मैं बहुत ही ऑनेस्टली बता रहा हूँ। बट then मतलब हम इन वाले कोच को ट्राई कर रहे थे जितना मेरे को पता चला, एंड then ठीक है कुछ चीज़ें बहुत बढ़िया जा रही थी, कुछ चीज़ें उतनी ठीक नहीं जा रही थी, एंड then management का डिसीजन है यार, तो इसमें इतना मतलब इस चीज़ को इतना हाइप करने की क्या बात है भाई, ठीक है मतलब एंड ऐसा कुछ नहीं है कि भाई कुछ बीटी वाला जोन है कुछ है, it's all positive भाई मतलब।
और गाइस नेक्स्ट एक काफी SHOCKING न्यूज है, हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसी न्यूज के बारे में जिसको सुनकर लिटरली सभी इंडियन सैड हो गए। तो ऑलरेडी गाइस आपको पता होगा अभी करंटली चल रहे हैं ओलंपिक, जहां पर हमको इंडिया की एक काफी फेमस एथलीट देखने को मिल रही है विनेश फोगाट। ऑलरेडी वो रेसलिंग में Grand Finals के लिए क्वालिफाई कर गए थे एंड सब लोग गाइस इसके बारे में यही बात कर रहे थे कि ये कैटेगरी में इंडिया को गोल्ड ही मिलने वाला है। बट उनके बारे में गाइस आज हमको एक काफी SHOCKING न्यूज सुनने को मिली कि उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है, जिसका रीजन हमको सुनने को मिला उनका ओवरवेट जो कि 50 केजी से 100 ग्राम्स ज्यादा मिला है। एंड इसकी वजह से गाइस ये होगा, एक तो वो Grand Finals का मैच नहीं होगा, बट विनेश फोगाट को सिल्वर मेडल भी नहीं मिलेगा इस बार। ये कैटेगरी में केवल गोल्ड एंड ब्रोंज मेडल ही मिलेंगे। Literally guys this is so sad. सब लोग इसके बारे में अभी बात कर रहे हैं। एंड इनफैक्ट हमारे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से भी हमको एक मैसेज देखने को मिला था, वो बेसिकली ये लिखे कि आप ऑलरेडी हमारी चैंपियंस हो, इंडिया को आपके ऊपर गर्व है एंड बाकी आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो बस गाइस फिलहाल की वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।